हेलो दोस्तों, आपके पास कोई भी स्केचअप का मॉडल है, आपको वो स्केचअप के model lighting, texturing and rendering और फुल आउटपुट करके मिल सकता है और आपको कराना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको EMAIL ID दिया हुआ है, उस EMAIL ID पे कांटेक्ट कर सकते हो या फिर इस वीडियो के नीचे की तरफ आपको बॉटम में दिख रहा होगा वो EMAIL ID. ये वर्कफ्लो होता कैसे है अगर आपको ये जानना है तो आगे देखते रहिए वीडियो। जैसे कि ये एक्सटीरियर आप देख सकते हो, एक्सटीरियर में आपको स्केचअप का मॉडल नज़र आ रहा होगा। जैसे स्केचअप किस लिए, स्केचअप में क्या है, सब कुछ सारी चीज़ें ईजी होती है, उसके अंदर आपको सब कुछ प्रॉपरली तरीके से फटाफट करने में, यानी क्लाइंट को रेफरेंस दिखा सकते, जैसे कि एक एक्सटीरियर है आप देख सकते हो, इसमें सब कुछ दिख रहा है मगर क्वालिटी नहीं है, मगर पता चल रहा है कि कितना डेप्थ है, किधर खिड़की है, किधर पे वॉल है, कितना बड़ा वॉल है, कितना बड़ा हाइट का आपका एक्सटीरियर रहेगा, पूरा एक मोटा मोटी एक रफ व्यू एक बन जाता है। मगर जाकि ये अच्छी क्वालिटी का इमेज तो नहीं है, मगर एक क्लाइंट को दिखाने के लिए, एक रफ व्यू दिखाने के लिए काफ़ी सही रहता है स्केचअप के मॉडल्स। अब आपको वही व्यू एक या दो दिन में आपको बना के मिल जाए पूरी तरह अच्छी क्वालिटी में, तो फिर क्या कहने, ठीक है। तो इसी तरह से ये वर्कफ्लो काम करेगा। आपने क्लाइंट को दिखा के आपने फाइनल कर दिया अपना स्केचअप ये मॉडल कि आपका एक्सटीरियर ऐसा बनने वाला है, आपने फाइनल कर दिया। आपके फाइनल स्केचअप मॉडल को आप सेंड कीजिए इस EMAIL ID पे जो नीचे दिया हुआ है। कि कॉस्टिंग कुछ ज़्यादा नहीं रहेगी, कुछ कमी रहेगी, आप जितना सोच सकते हो उससे कमी रहने वाली है। उसके अंदर आपको क्या करके दिया जाएगा वो मैं आपको दिखाऊंगा। जो आप स्केचअप मॉडल दोगे उसके मॉडल पे दोबारा काम होगा। उसको अच्छी क्वालिटी बनाने के लिए जो सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं उस सॉफ्टवेयर में स्केचअप के मॉडल अच्छे से वर्क नहीं करते हैं, तो इसलिए उसको रिक्रिएट करना पड़ता है पूरे पूरे मॉडल को अच्छी क्वालिटी का बनाने के लिए। तो उसको रिक्रिएट किया जाएगा, उसके कैमरा एंगल प्लस उसके मॉडलिंग जो बेसिक मॉडलिंग है उसको अच्छे से सेट किया जाएगा जैसा है वैसा। फिर उसके ऊपर अच्छे से रियलिस्टिक कलर और TEXTURE डाले जाएंगे जो उस सीन के लिए अवेलेबल है, जो आप प्रोवाइड करोगे वहाँ पर। आपको जैसा TEXTURE चाहिए, जैसा मटेरियल चाहिए, आपको वहाँ प्रोवाइड करना होगा। आपको कौन-कौन से मटेरियल कौन से एंगल में कौन से दीवार पे कैसे डालने हैं वो आपको प्रोवाइड करने होंगे। टेक्सचर के बाद फिर उसके अंदर लाइटिंग होंगे जैसा उस सीन पे अच्छा लगता है उस सीन के हिसाब से। कुछ सुंदर बनाने के लिए फाइनल आउटपुट डालने ट्रीज और वो सारी चीज़ें एलिमेंट ऐड किए जाएंगे जिससे कि अच्छा और सुंदर दिखने लग जाए आपके क्लाइंट को दिखाने के लिए। ठीक इसी तरह से आपका फाइनल आउटपुट रेडी हो जाएगा। सेम टू सेम आप देख सकते हो आपका पहले का स्केचअप का मॉडल और फाइनल आउटपुट कितना डिफरेंस है। फिर अभी यहाँ पर हम लोग चलते हैं इंटीरियर में। इंटीरियर में आपका भी बना हुआ है कुछ स्केचअप के मॉडल्स। उस स्केचअप के मॉडल को फिर से रिक्रिएट किया जाएगा इस तरह से उसकी बेसिक मॉडल्स एंड उसके कैमरा एंगल को सेट करके, जैसा आपने स्केचअप में सेट किया था। सेम उसी तरह से टेक्सचरिंग उस पर की जाएगी, जैसा आपने प्रोवाइड किया है वैसा आपको TEXTURE दिया जाएगा रियलिस्टिक TEXTURE लगा के। तो उसके ऊपर रियलिस्टिक लाइटिंग की जाएगी। फिर लाइटिंग होने के बाद फिर उसके फाइनल आउटपुट डेकोरेशन बनाने के लिए कुछ कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट जो ऐड होंगे वो किए जाएंगे।
तो फिर यहाँ पर देख सकते हो आपको पहला वाला जो है SketchUp model before and after, after यानी कि आपका फाइनल आउटपुट। तो इस तरह से आपका फाइनल आउटपुट आएगा और इस तरह से आप अपने क्लाइंट को अच्छे से दिखा सकते हो एक रियलिस्टिक आपका व्यू, वो भी काफ़ी लोएस्ट प्राइस में उधर पे बना दिया जाएगा। आपको बस वहाँ पर अपने स्केचअप के मॉडल देने हैं और आपको बस वहाँ पर बता देना आपको कौन से TEXTURE कहाँ लगाने हैं, बस वो डिटेल बता देनी है, बाकी सब वहाँ पर वहाँ के टीम्स अपने आप कर लेगी। ठीक है, जो भी चेंजेस होंगे वहाँ पर वो आपको वहाँ पर डिटेल में बता देंगे, कितने रिवाइज होंगे, कितना चेंजेस रिवाइज का क्या फ़ीस है एंड कितना रिवाइज फ्री है, कितना फ़ीस है, कि, कितना रिवाइज ज़्यादा करोगे उतना फ़ीस लगेगा, कितना कम करोगे उतना कम फीस लगेगा, वो सब सारी चीज़ें डिटेल वहाँ पर आपको मिल जाएगी। ईमेल पे बस आपको वहाँ पर जाइए, वहाँ पर आप hindi में या फिर इंग्लिश में भी वहाँ पर आप बात कर सकते हो। जो ये नहीं कि आपको इंग्लिश ही आता है तो आप इंग्लिश में ही टाइप कीजिए, आपको hindi भी आता है तो hindi में भी आप वहाँ पर बात कर सकते हो, वहाँ पर बोल सकते हो। इसको अगर आपको कन्वर्ट कराना है, आपके स्केचअप के मॉडल को एक रियलिस्टिक व्यू देना है, रियलिस्टिक आउटपुट का इमेज बनाना है स्केचअप के मॉडल का, तो आप बनवा सकते हो। ठीक है, तो फिर thank for watching this video. और आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए ताकि वो भी जान सके कि हम लोग अपने स्केचअप के मॉडल को कैसे एक रियलिस्टिक व्यू बना सकते हैं, कहाँ से कर सकते हैं, क्या प्रोसेस होता है उसका। For watching this video.